गुरु के पॉजिटिव और नेगेटिव इफेक्ट क्या होते हैं किसी इंसान के जीवन पर?
हर एक ग्रह के अपने दो रूप होते हैं, सिक्के के दो पहलू होते हैं, अच्छा भी और बुरा भी। कोई भी ग्रह बुरा भी नहीं होता, कोई भी ग्रह अच्छा नहीं होता।
कई बार गज केसरी योग का भी बताया जाता है, तो वो गज केसरी योग क्या होता है?
तो वो बंदा हाथी रखने के समान माना गया, इतना उसका प्रभाव माना गया है कि इतना उसको कारोबार में पैसे में उसके पास वृद्धि होगी।
नमस्कार, D5 channel Hindi देख रहे दर्शकों का मैं वंदना स्वागत करती हूँ। आज एक बार फिर हमारे स्टूडियो में मौजूद हैं एस्ट्रोलॉजर विकास मित्तल जी। विकास जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है।
नमस्कार।
विकास जी, वैसे तो हमने अभी तक बहुत सारे ग्रहों के बारे में बात करी है, आज हम बात करेंगे गुरु की। तो गुरु ग्रह क्या है, इस बारे में आप हमें बताइए।
बिल्कुल मदा मैडम, हमने पिछले काफ़ी एपिसोड में हर एक तकरीबन हमने हर एक ग्रह के बारे में बात की है। तो गुरु सबसे महत्वपूर्ण ग्रह है, ग्रह प्लैनेट है, ग्रह है, आप कुछ भी कह सकते हैं उसको। क्योंकि गुरु हमारे जो शास्त्रों में लिखा गया है कि गुरु देवताओं का गुरु है। वैसे तो उसको हम हिंदी में बृहस्पति बोलते हैं, पर गुरु इसलिए बोला जाता है कि गुरु सभी का देवताओं का गुरु मानते हैं, उसके सलाह का कारक है। मंत्रिमंडल में गुरु को हम अगर बाकी ग्रह को मंत्री बोलते हैं तो मंत्रिमंडल में गुरु को सबसे ऊपर की उपाधि दी गई है। क्योंकि जितने भी शुभ कार्य हैं गुरु के बिना आशीर्वाद से संभव नहीं है। कोई भी शुभ कार्य, चाहे आप चाहे घर है लेना है, चाहे आपकी शादी है, कोई बच्चे है, ये सब बिना गुरु के आशीर्वाद से संभव नहीं है। और इंसानी जीवन के अंदर गुरु का बहुत महत्व है, इसलिए गुरु को सबसे ऊपर की उपाधि दी गई है।
इंसानी जीवन पर गुरु का क्या प्रभाव होता है?
मतलब मैडम, मैंने अभी आपको बताया कि हर एक इंसानी जीवन पर गुरु का बहुत प्रभाव, जब बच्चा जन्म लेता है तब से इंसानी जीवन का उसके ऊपर प्रभाव पड़ना शुरू होता है कि गुरु है ज्ञान का कारक, क्योंकि गुरु के बगैर आप ज्ञान नहीं ले सकते। और जब पैदा होता है सबसे पहले उसको गुरु कौन बनता है? उनके माता पिता, माता बनती है। तो इसलिए स्टार्टिंग से ही जब बच्चा पैदा होता है तो हम बोलते हैं गुरु का रोल शुरू हो जाता है। वो पहले वो घर में अपने माँ बाप से सीखता है, फिर स्कूल में आता है, फिर अपने टीचर से सीखता है, फिर प्रोफेसर से सीखता है। अगर सारी उम्र वो ज्ञान लेता रहता है, आध्यात्मिक ज्ञान या कोई भी किसी तरह का ज्ञान हो, वो सब गुरु से ही मिलता है। इसे इंसानी जीवन में उसका प्रभाव बहुत ज़्यादा पड़ता है और हम इससे इस प्रभाव से कोई बच नहीं सकता। तो इसका प्रभाव चाहिए भी, क्योंकि हम बोलते हैं ज्ञान चाहिए गुरु से मिलेगा, पैसा गुरु से आएगा, सोना वो गुरु की मदद से मिलेगा। इसे गुरु की काफ़ी बड़ा रोल प्ले करता है इंसानी जीवन के अंदर।
गुरु के पॉजिटिव और नेगेटिव इफेक्ट क्या होते हैं किसी इंसान के जीवन पर? मतलब कि गुरु पॉजिटिव है या नेगेटिव, क्या ये पता चल सकता है?
बिल्कुल बंदा मैडम, हर एक ग्रह के अपने दो रूप होते हैं, सिक्के के दो पहलू होते हैं, अच्छा भी और बुरा भी। कोई भी ग्रह बुरा भी नहीं होता, कोई भी ग्रह अच्छा नहीं होता।
उसकी हम देखते हैं कुंडली के अंदर पोजीशन क्या है, कि आपकी जो पोजीशन ग्रह की वो किस तरह है। उसी तरह गुरु की है, गुरु आपकी कुंडली में अच्छा है या बुरा, उसकी प्लेसमेंट देखी जाती है। बट हम बात करेंगे कैसे पता चले। हाँ, वो अगर आप किसी विद्वान के पास जाते हैं वो आपको बताएगा आपका गुरु अच्छा है या बुरा है। बट आप यहाँ पे एक क्वेश्चन आता है कि अगर आप किसी के पास जाना नहीं चाहते या आपके पास अपना डेट ऑफ बर्थ टाइम नहीं है तो कैसे पता चले? तो उसके दो चीज़, दो चार चीज़ें मैं आप समझा बता सकता हूँ आपकी कैसे पता चलेगा। पहला कि अगर आपका गुरु अच्छा है तो आपको ज्ञान बहुत होगा। ज्ञान यही नहीं है कि किताबी ज्ञान, किसी टाइप का ज्ञान हो सकता है, पॉलिटिकल हो सकता है, किसी कार्य क्षेत्र, किसी भी कार्य क्षेत्र का ज्ञान हो सकता है। आप लोगों को दिशा दिखा सकते हो, आप लोगों को लीडर बन सकते हो, उनको आप अपने ज्ञान से उनका कहते हैं ना, उनका जीवन सुधार सकते हो। वो किसी टाइप का ज्ञान हो सकता है, चाहे शिक्षा के तौर पे हो, चाहे कोई अपने उसको मोटिवेशन के तौर पे हो, किसी तरह का ज्ञान आप दे सकते हैं। पहला वो यानी कहने का मतलब मोटा मोटा वो व्यक्ति ज्ञानवान होगा अगर किसी का गुरु अच्छा है। और दूसरा, अगर किसी का गुरु अच्छा है तो उसको पैसे की दिक्कत नहीं आएगी, वित्त की दिक्कत नहीं आएगी, क्योंकि पैसे का कारक भी गुरु है। अगर गुरु की पोजीशन अच्छी है तो आपके पास पैसे की कोई कमी नहीं होगी कि आपको जितनी जरूरत पड़ेगी पैसे की वो आपको कहीं ना कहीं से अरेंज हो जाएगा। चौथा, सोना। अगर आपका गुरु अच्छा है तो आपका कि वो आपके पोजीशन है कि आप कितनी आपके पैसे की आपकी है, तो आपके उसी हिसाब से सोना आपके पास होगा ही होगा। तो ये अच्छे गुरु की निशानी है।
जब गुरु खराब होता है तो कैसे पता चलता है कि इस इंसान का गुरु खराब है?
मतलब मैडम, जब गुरु खराब होता है उसके कई सिम्टम नज़र आते हैं। पहला सिम्टम है कि उसका लीवर, अगर किसी का गुरु खराब है तो उसके लीवर में इफेक्ट आएगा। तो उसका लीवर के पांच तंत्र का कारक जैसे गुरु है शरीर के अंदर, आपका पेट का है, वहाँ का जो जो स्थान है वो गुरु का है, तो आपका पाचन तंत्र के अंदर दिक्कत आएगी, लीवर में इन्फेक्शन आएगी या उसका स्वेलिंग आएगी। आपने और देखा होगा कि कोई व्यक्ति बिना वजह से मोटा हो रहा है, वो भी एक गुरु, खराब गुरु की निशानी है कि गुरु है उसका हम बोलते हैं ना फैट का कारक, गुरु से फैट भी आता है। और गुरु से उसका अगर किसी का गुरु खराब है तो उसको वित्त यानी पैसे की दिक्कत आएगी। तो उसका जैसे उसको कोई लोन कराना है या किसी टाइप की दिक्कत है, उसे पैसे से अक्सर उसको दिक्कत आती रहेगी। और अगर किसी लड़की का गुरु खराब है, क्योंकि जो हम किसी की शादी देखने की कब होगी, लड़के की हम देखते हैं तो शुक्र से देखते हैं। हमने आप पिछले एपिसोड में बात की थी कि अगर किसी लड़के की शादी देर से हो रही है या दिक्कत हो तो शुक्र देखते हैं कि शुक्र की पीड़ित तो नहीं है। वैसे ही लड़की की कुंडली में हम देखते हैं उसका गुरु पीड़ित तो नहीं है, गुरु वक्री तो नहीं है, कोई दिक्कत नहीं गुरु के साथ, जिस वजह से अगर उस लड़की का गुरु दिक्कत है तो लड़की की शादी डिले होगी या अच्छी नहीं होगी। तो लड़की की सक्सेसफुल लाइफ के लिए उसको गुरु हम देखते हैं, जुपिटर देखते हैं।
अभी आपने बात करी कि गुरु वक्री है या नहीं है किसी की कुंडली में, ये हम देखते हैं, तो ये वक्री गुरु क्या होता है?
वक्री गुरु मैं आपको मोटा मोटा समझाता हूँ, कुछ आसान भाषा में समझाने की मैं आपको कोशिश करता हूँ। वक्री गुरु क्या होता है कि वक्री गुरु होता है कि बोल कई लोग बोलते हैं उल्टा चलते हैं कि कोई ग्रह उल्टा चलना शुरू हो गया जी सीधा चलते हैं, ऐसा नहीं होता। वो ग्रह क्या होता है, वो जो सूरज से थोड़ा सा दूर हो जाता है, जो हमें जब शुरू से दूर होता है तो हमें प्रतीत होता है कि वो वक्री हो गया, पीछे चलना शुरू हो गया, वो उसकी मूवमेंट है स्लो हो जाती है। जैसे उसको राशि परिवर्तन करने में जो उसको बात करें कि एक साल लगता है तो उस टाइम उसको सवा साल भी लग सकता है, एक मोटा मोटा मैं समझा रहा हूँ। तो उसकी जो चाल है स्लो हो जाती है, जिसलिए हम उस स्थान पे जहाँ पे उस बैठा है तो उसको पूरा करने में उसको ज़्यादा वक्त ले रहा है, इसलिए हम उसको बोलते हैं वो वक्री हो गया।
कई बार जब पंडितों के पास जाते हैं, astrologer को आप अगर कुंडली दिखाते हो तो वो कई बार ये बोलते हैं कि आपका तो गुरु चंडाल योग बन रहा है। तो ये गुरु चंडाल योग क्या होता है?
बिल्कुल मैडम, गुरु चंडाल योग बोलते हैं राहु केतु से बनता है। अगर गुरु राहु या केतु के अंश में है या उनके आमने सामने है तो उसको हम गुरु चंडाल योग बोलते हैं। बट ये पूरी तरह से ये बुरा भी नहीं होता, क्योंकि हमने पिछले एपिसोड में बात की थी कि राहु अगर किसी के साथ है तो राहु अपनी पूरी शक्ति उस ग्रह को दे देता है, तो जिस वजह से उसके तरह ही फल देना शुरू होता है। अगर गुरु की पोजीशन अच्छी है तो ये योग भी अच्छा माना गया है, पर ज़्यादातर इस योग को बुरा ही लिया गया है। अगर इसकी पोजीशन गलत है तो उसे ऐसा व्यक्ति वहमी होता है, वो उसको नॉलेज बहुत कम होती है और अपनी नॉलेज का दुरुपयोग ज़्यादा करता है, तो इसको फिर हम गुरु चंडाल योग बोलते हैं।
कैसे पता चलता है कि गुरु चंडाल योग हो गया है? अगर किसी ने कुंडली नहीं दिखाई है तो भी कैसे पता चलता है कि इसके क्या संकेत होते हैं?
देखो मैम, अगर इसके तो मोटे मोटे यही संकेत मिल सकता है कि जो व्यक्ति अगर गुरु चंडाल योग है वो अपने जो बड़े बुजुर्गों का सम्मान नहीं करेगा, किसी ना किसी बात पे वो उनका कहते हैं इंसल्ट करता रहेगा, उसको नॉलेज कम होगी, उसको जो हम कहते हैं ज्ञान की बातें उसको नहीं समझ आएगी, वो ज्ञान से आप उसको अगर बात करो तो ज्ञान से कोसों दूर भागेगा।
भ्रम, संदेह, चालबाजी वगैरह में उसका ध्यान लगा रहेगा।
भ्रम, संदेह वगैरह इस पर ये सब चीज़ें तिगड़मबाजी लगाने में लगा रहेगा, इसको हम चंडाल योग बोलते हैं। बट उसको कुंडली में देखना पड़ता है कि वाकई वही है, कोई और कारक तो नहीं है, वो कुंडली देख के पता चलता है। पर ऐसे लोगों से थोड़ा अगर आपको लगता है लक्षण तो ऐसे लोगों से थोड़ा दूरी आपको बना के रखें तो बेटर है।
कई बार गज केसरी योग का भी बताया जाता है, तो वो गज केसरी योग क्या होता है?
मतलब गज केसरी योग चंद्रमा गुरु के दोनों के मिलन से ये गज केसरी योग माना गया है कि चंद्रमा गुरु अगर ये आमने सामने है, दृष्टि संबंध है, ज़्यादा अगर इकट्ठे बैठे हैं तो उसको गज केसरी योग माना गया। ये शुभ योग बोला गया कि जिसके पास जिस कुंडली में योग बना है वो बंदे के पास किसी चीज़ की, आदमी व्यक्ति के पास किसी चीज़ की कमी नहीं है। गज माने हाथी, तो वो बंदा हाथी रखने के समान माना गया, इतना उसका प्रभाव माना गया है कि इतना उसको कारोबार में पैसे में उसके पास वृद्धि होगी, तो इसको गज केसरी योग माना गया।
हाथी, ये किन स्थितियों में होता है?
मैंने मैंने आपको पहले ही बोला कि जब गुरु और चंद्र इकट्ठे बैठे हों किसी कुंडली स्थान पे, शुभ स्थानों पे, जैसे केंद्र में बैठे हो या पंचे नवम और या लगन में बैठे हो, तो ये योग शुभ योग माना गया है। तो उस उस मुताबिक आपको ये फल देता है, उस हिसाब से आपको तरक्की के हिसाब से लेकर चलता है।
विकास जी, आज आपने हमको गुरु और गुरु से संबंधित जो भी योग बनते हैं उनके बारे में जानकारी दी। आप यहाँ आए, आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
धन्यवाद।
अगले एपिसोड में आपसे फिर मुलाकात होगी, तब तक के लिए नमस्कार।